नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत करते हैं आपके अपने ही यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है स्टॉक मार्केट इड्वेस्मेंट आइडियाज SMII दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं बीपीसियल के स्टॉक के बारे में और तोस्तों मोती लाल औस्वाल है हमारे देश पहुत ही बड़ी ब्रूपरेजास फरम है और दोस्तों इसने बीपीसियल मैंकॉल दी करते हैं दोस्तों इसका जो टारगेट लेवल है डेट कैन बी 570 तो दोस्तो आप देख सकते हो इसमें बहुती बड़े टार्गेट निकल कर आ रहे हैं बहुती पॉस्टिव मोमेंटम निकल कर आ रहा है इस इस न्यूज को हम डीटेल में स्टडी करेंगे दोस्तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन भी हिट कर लें ताके आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो दोस्तो आएए बढ़ते हैं आज के न्यूज की तरफ और इसके डीटेल में स्टडी कर लेते हैं कि मोतिलाल ओस्पल बीपीसियल पे इतना क्यों ब्यूलिश है तो आएए दोस्तो आगे बढ़ते हैं सबसे पहले इस न्यूज के डीटेल चेक कर लेते हैं दोस्तो जो BPCL that has posted better than estimated profitability driven by the better marketing volumes and refining marketing margins further added by the inventory gains. दोस्तो जैसे के आपको पता है BPCL के quarter 4 के results आ चुके हैं और दोस्तो इसने better than expected results जो है वो पेश किये हुए हैं in the quarter 4. दोस्तो इस company की profitability भी improve हो गई है और दोस्तो इसका जो sale volume that has also increased. एंड दोस्तो इस company के जो refining and marketing margins हैं वो भी improve हो रहे हैं इसलिए दोस्तो इस company में जो efficiency है वो improvement होती दिख रही है. तो दोस्तो इस आलसो गेंड एड़ेड वाई the inventory gains. The company has made huge progress towards the privatization in the financials year 21. दोस्तो जैसे के आपको पता ही है जो हमारे BPCL है this is a PSU company. एंड दोस्तो यह government of undertaking company है दोस्तो अब क्या है कि अब जो government है वो इस company में divestment process शुरू करने जा रही है. और दोस्तो इस direction में इस company में बहुत ही बड़ी जो है वो progress देखी गई है in the financial year 21. Despite the challenges faced by the COVID-19 by streamlining its subsidies, divested its entire stake in the NRL, consolidated stake in the BORL, merged the BGRL with the BPCL. and sold off its trust shares. तो दोस्तो आप देख सकते हो इसके जो trustees है उन्होंने इस direction में बहुत ही बड़ा जो है वो step लिया हुआ है. और जो privatization है उसकी तरफ और ये company जो है वो बढ़ रही है इसलिए दोस्तो इसमें बहुत ही positive momentum देखा जा रहा है और बहुत ही bullish pattern जो है वो निकल कर आ रहा है और इसके quarter four के results भी बहुत ही अच्छे दिख रही है. दोस्तो अब हम इसकी outlook चेक कर लेते हैं कि आने वाले टाइम में ये company किस तरह की performance दे सकती है though the later is possible only with the opening up of the international travel जैसे के आपको दोस्तो पता ही है इस company के जो business है that is in the oil and gas sector दोस्तो जैसे ही international travel open होता है then only the progress is possible and our faith in the privatization of the BPCL is increased दोस्तो इस company का जो privatization की efforts है वो improve हो गही है और उसके बहुत ही clear chances है कि आने वाले टाइम में government जो है वो इस company में अपना जो stake sell करे इसलिए दोस्तो भी वैल्यू दा BPCL at 2.3 cross financial year 23 e.p.b. and re-trade our buy rating at target price of rupees 570 per share दोस्तो इसलिए जो मोती ला लास वाला इस company पर बहुत ही bullish देख रहे हैं यह जो company है दोस्तो oil and gas sector की हमारे देश की बहुत ही बड़ी company निकल कर आ रही है इसके quarter four results भी बहुत ही positive निकल कर आए हैं दोस्तो और इस company की profitability भी improve हो गई है दूसरा दोस्तो इस company में अब क्या है कि तो दोस्तो आप इसके accordingly अपनी position बना सकते हो आप जो है buy on dips कर सकते हो ताकि आने वाले टाइम में आपको अच्छे return जो है बो मिल सकें दोस्तो आप हमारे चैनल को subscribe जरूर कर लें दोस्तो हम आगे भी आपके लिए अच्छे अच्छे investment आइडिया और नए investment आईडिया जो है वो लेके आते रहेंगे आप हमारे चैनल को subscribe जरूर कर लें हमारे साथ जुडियेगा दोस्तो आपको कोई भी query है regarding viewer investment तो आप किसी भ और लेंग आप किसी भी आपके अच्छे वेड़ा हमारे ब्यूल